दिल्ली में कोरोना के केसों ने एकदम से रफतार पकड़ ली है जिसके चलते दिल्ली सरकार चोकस नजर आ रही है आपको बता दें कि दिल्ली से नोईडा आने वाले वाहन चालकों की डी एंडी पर कोरोना रेंडम जाँच शुरू कर दी गई है संदिग दिवाहन चालकों को रोकर उनकी कोरोना जाँच की जा रही है मौके पर पुलिस बल भी तैना थे स्वास्ते विभा की एक टीम डी एंडी टोल प्लाजा तो दूसरी टीम चिल्ला रेगुलेटर बोर्डर पर तैना थे दोनों की बोर्डर पर रेंडम कोरोना पर मौके पर हैं साथ ही स्थानिय पुलिस के अधिकारी भी मौके पर पहुंच रहे हैं वहन चालकों को रोकर पुस्ताच करने पर टोल प्लाजा पर वाहनों की कतार लग रही है कई वहन चालकों ने इस रेंडम चेकिंग का विरोध भी किया है चालकों का कहना है इसके चल पायू प्रदूशन में वृद्धी के बाद से दिल्ली NCR में कोरोना के नए केस तेजी से बढ़ रहे हैं इनमें 30 फीसद संक्रमित लक्षन वाले मिल रहे हैं इसने जिला प्रशासन की चिंता बढ़ाने का काम किया है जिसके चलते जिलाधिकारी ने प्रशासनिक वस्वास् बैठक करते हुए स्वास्ते विभाग को टीम बना कर DND एवं चिला रेगुलेटर की ओर से आने वाले व्यक्तियों की रेंडम कोरोना चेकिंग कराने के निर्देश दिये हैं वहीं जिलाधिकारी का कहना है कि क्रोस बॉर्डर की वज़े से जिले में संक्रमन बढ़ रहा ह इसलिए दोनों बॉर्डर पर रेंडम सेंपलिंग का प्लान तयार किया है अगर केस बढ़ते हैं तो आने वाले समय में नोईडा से सटे दिली के सभी बॉर्डर पर सेंपलिंग की जाएगी बताते चलें कि दिली एंसी आर में कोरोना के बढ़ते मामलों को लेकर जिला प् अंदिख्द की एंटीजन रेपिट किट से कोरोना जाच करवाई जाए इस कारे में पुलिस का सहीयोग प्राप्ट करने के लिए भी निर्देशित किया है करे जाएगी एंसी एंसी आर में जाएगी जाएगी आर में जाएगी ँडैस्टीजन रेपिट से लिएगी से लिए रेज़। झाल झाल ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को ख्लिक करें हमारी चैनल को लाइब, शेर और सब्सक्राइब करें घंने वाल झाल झाल